जय हिंद साथियों, कैसे हो आप सभी। साथियों आप सभी लोग का यहाँ पे सेट डेली बेस पे चलाया जा रहा है, जिसमें आपका यहाँ पे 50 क्वेश्चन देखने को मिल रहा है, ठीक है। अभी क्या है कि आपका करंट अफेयर का भी जो जो सीरीज है वो भी आपका डेली चलाया जा रहा है। जैसे ही आपका वो एमसीक्यूज खत्म होता है, मैं आपका मंथली करंट अफेयर लेके आना शुरू कर दूंगा, ठीक है। अब ज़्यादा से ज़्यादा सेट लगाइए, क्योंकि एग्जाम देखिए होने का ज़्यादा संभावना हो गया है, क्योंकि अब बिहार में देखा जाए तो अब एग्जाम धीरे धीरे शुरू हो गया है सभी चीज़ों का, ठीक है। तो अब रिवीजन कीजिए, जितना आपके पास समय बचता है उसको लगाइए और अपना देखिए कि आप कितना कवर कर पा रहे हैं, ठीक है, चीज़ें को क्लियर कितना क्लियर कर पा रहे हैं। आप ये देखिए कि जो जो आपका चीज़ें गलत हो रहा है उसको आप उस टॉपिक से जैसे क्लियर कर, जिससे मान के चलिए कि आपका यहाँ पे करंट अफेयर से ज़्यादा क्वेश्चन गलत हो रहा है तो उसको थोड़ा डीप में पढ़िए। ज़्यादा मेहनत का मतलब छः महीना, आठ महीना, दस महीना कम से कम लेके चलिए कि इतना हमको कम से कम एक साल से ऊपर हमको क्लियर कर लेना है। इस तरीके से आपको करंट अफेयर पढ़ना है, ठीक है। तो चलिए आ, सेट को शुरू कर लेते हैं। क्या है पहला प्रश्न, इसको हम देख लेते हैं। पहला प्रश्न है कि नल सरोवर बर्ड सेंचुरी कहाँ पर है? तो ये देखा जाए तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, गुजरात में स्थित है। अगर आपसे हम पूछें कि घना पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर है तो आप राजस्थान मारिएगा। अगर पूछा जाए आपसे कि डाम्फा अभ्यारण्य कहाँ पर है तो मिजोरम करिएगा। तो इस तरीके से आपका प्रश्न पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जॉर्डन और इजराइल के मध्य कौन सा सागर है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मृत सागर। देखिए विक्टोरिया झील केन्या, युगांडा तथा तंजानिया संबंधित क्षेत्र से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बास्केटबॉल के खेल में कितने खिलाड़ियों से एक टीम बनी होती है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पाँच। अब यहाँ पे याद रखिएगा कि जिम्नास्टिक में आठ यहाँ पे होते हैं, नेटबॉल में सात, खो खो में नौ, पोलो में चार होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में सबसे अधिकतम व्यय निम्नलिखित में से किसे आयात किया जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, खनिज तेल हो जाएगा। देखिए खनिज तेल अवसादी चट्टानों से प्राप्त होती है। अपेक संगठन तेल निर्यातक देशों का संगठन है। नेक्स्ट प्रश्न है कि याचिका जैसे कि परमादेश बंदी प्रत्यक्षीकरण हो जाएगा, यानी जो बंदी प्रत्यक्षीकरण हो गया एक परमादेश होता है, उसको जारी किए जाते हैं किसके द्वारा? तो ये जो जारी किया जाता है उच्च न्यायालयों के द्वारा जारी किया जाता है। आंसर आपका सी हो जाएगा। अब इसको थोड़ा समझिएगा कि भारतीय संविधान यानी भारतीय संविधान का अनुच्छेद 226 के अनुसार उच्च न्यायालय पांच प्रकार का रिट जारी कर सकता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है कि पृथ्वी की धुरी है, पृथ्वी की जो धुरी है झुकी हुई है, यानी आंसर आपका ए हो जाएगा। देखिए पृथ्वी अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। इक्सा जो इसका अक्ष है इसकी कक्षा के छापे से साढ़े छाछठ डिग्री का कोण बनाता है। चलिए आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन एकमात्र सही है? आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन ए, पौधे अपनी पत्तियों में भोजन मंड संग्रहित करते हैं, यानी ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। देखिए शर्करा संश्लेषण के लिए पौधे प्रकाश संश्लेषण के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग कच्चे पदार्थ के रूप में करते हैं। स्थलीय पौधे वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, जबकि जलीय पौधे पानी में घुली हुई कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित में से कौन सी कठोर लकड़ी है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी महोगनी। देखिए कठोर लकड़ी इमारती लकड़ी कहलाती है। उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदा सदाहरित वन शिलांग पहाड़ पर पाए जाते हैं। वनों का सर्वाधिक जो सघनता है वो अमेजन वन की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राथमिक रंग कौन सी है? ये इंपॉर्टेंट है, ये प्रश्न बार बार पूछा जाता है। तो आपका लाल हरा नीला हो जाएगा। कभी कभी नीला हरा लाल भी हो सकता है, यानी आगे पीछे ये हो सकता है, अच्छे से समझ के आंसर करिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है कि फेरोमैग्नेटिक पदार्थ है जो क्या होते हैं? तो देखा जाए तो चुंबक से आकर्षित होते हैं, यानी आंसर आपका सी हो जाएगा। चुंबकीय पदार्थ चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर क्षेत्र की दिशा से थोड़ी सी चुंबकीय हो जाते हैं, जैसे platinum, chromium, sodium, potassium, oxygen, aluminium आदि अचुंबकीय पदार्थ यानी अनुचुंबकीय पदार्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना महान कार्य था किसका? तो ये देखा जाए तो आपका कुमार गुप्त प्रथम हो जाएगा, यानी आंसर आपका बी हो जाएगा। देखिए गुप्त शासकों में सर्वाधिक 18 अभिलेख कुमार गुप्त ने जारी किए हैं। सर्वाधिक स्वर्ण मुद्रा गुप्त काल में जारी किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस सिख गुरु को जहांगीर ने मृत्युदंड दिया था? तो सभी को पता होगा गुरु अर्जुन देव हो जाएगा, यानी डी उत्तर हो जाएगा। राजकुमार खुसरो को सहयोग देने का आरोप लगाते हुए 1606 ईस्वी में गुरु अर्जुन देव को मृत्युदंड दे दिया गया था। गुरु रामदास ने अपने तीसरे पुत्र अर्जुन को गुरु का पद सौंपा। इस प्रकार उन्होंने गुरु को पैतृक बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पूना पैक्ट किस किसके मध्य हुआ था? आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अंबेडकर और गांधी जी के। देखिए छब्बीस सितंबर, छब्बीस सितंबर 1932 को पूना पैक्ट हुआ था। पूना पैक्ट के द्वारा हिंदू दलितों के लिए अलग निर्वाचन देने की व्यवस्था को रद्द कर दिया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है कि वंदे मातरम के प्रथम संपादक कौन थे अंग्रेजी में? तो अंग्रेजी में पूछा गया है तो अरविंद घोष हो जाएगा, यानी ए आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा।
वंदे मातरम अठारह सौ छियानवे ईस्वी में राष्ट्रीय यानी राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन में गाया गया। इसके रचनाकार बंकिम चंद्र चटर्जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों के प्रावधान की संस्तुति निम्नलिखित में से किसने की थी? तो ये देखा जाए तो आंसर आपका पंद्रह का ऑप्शन क्या हो जाएगा बताइए। करेक्ट आंसर सभी लोगों ने अब तक कर दिया होगा, यानी डी हो जाएगा स्वर्ण सिंह समिति ने। देखिए बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा दस मौलिक कर्तव्यों को संविधान में समावेश किया गया था। अगला प्रश्न है कि शून्य आधार वाला बजट सर्वप्रथम लागू हुआ था कहाँ में? तो ये लागू हुआ था संयुक्त राज्य अमेरिका में, यानी आंसर आपका डी हो जाएगा। यूएसए के टैक्स यानी टेक्सास इंस्ट्रूमेंट के बजट निदेशक निदेशन पीटर एयर ए पायर ने 1970 में जीरो बेस पर बजट प्रयोग किया था। अगला प्रश्न है कि संसार में चाय का मुख्य उत्पादक देश कौन सा है? सभी को पता है, आंसर आपका चीन हो जाएगा, यानी ए उत्तर हो जाएगा। चीन चाय का सबसे बड़ा निर्यातक देश भी है। भारत, केन्या एवं श्रीलंका क्रमशः द्वितीय, तृतीय एवं चतुर्थ स्थान पर अपना चाय उत्पादन में करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यूनानी चिकित्सा विज्ञान का जनक किसे मानते हैं? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हिपोक्रेटस। आप सभी लोग याद रखिएगा कि हिपोक्रेटस यानी हिपोक्रेटस को चिकित्सा विज्ञान का जनक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोरोना, याद रखिएगा कोरोना पूछा गया, कोरोना किस देश की करेंसी है? कोरोना मत समझिएगा, ठीक है। कोरोना किस देश की करेंसी है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी स्वीडन। देखिए भूटान का देखा जाए तो नगुल टर्न हो जाएगा, कुवैत का दिनार, यमन का देखा जाए तो रियाल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वृंदावन गार्डन कहाँ पर है? तो वृंदावन गार्डन देखा जाए तो आपका मैसूर में पड़ता है, यानी आंसर आपका ए हो जाएगा। अगर पूछा जाए हिलती मीनार तो अहमदाबाद, मूसी रानी की छतरी अलवर, कानून महा सॉरी कानपुर महल तो आपका धौलपुर यानी राजस्थान। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है इक्कीस नंबर, किस राज्य के परिवहन विभाग ने चलो ऐप लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए असम राज्य सरकार यहाँ पे हो जाएगा, यानी ए उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ तिरालीस में नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्र भारत यानी आज़ाद हिंद की अंतःकालीन सरकार के गठन को उद्देश्य यानी उद्घोषित किया था। आंसर आप सभी लोग याद रखिएगा सी हो जाएगा सिंगापुर। देखिए उन्नीस सौ तिरालीस में नेताजी सुभाष चंद्र बोस को स्वतंत्र भारत की अंतःकालीन सरकार के गठन की उद्घोषणा सिंगापुर में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सबसे पहले हमारा राष्ट्रीय गान कब और कहां पर गाया गया था?
तो ये गाया गया था कलकत्ता में 27 दिसंबर 1911 को। आप सभी लोग याद रखिएगा, आंसर आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के संविधान में मौलिक अधिकार, तो आप याद रखिएगा मूल अधिकार का हिस्सा था, यानी ए उत्तर आपका हो जाएगा। देखिए अब थोड़ा सा इसके बारे में समझिएगा कि अब संपत्ति का अधिकार केवल कानूनी अधिकार है। भारतीय संविधान के भाग तीन के अनुच्छेद 12 से 35 तक मौलिक अधिकार संबंध रखता है। अगला प्रश्न है कि राज्य, क्वेश्चन नंबर 25 कहता है कहता है कि राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, राज्यपाल करता है। देखिए राज्य लोक सेवा आयोग द्वारा राज्य स्तरीय महत्वपूर्ण परीक्षा की आयोजन की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय गणतंत्र में किस राज्य की सदस्यता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अनिवार्य। आगे देखते हैं, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा पक्ष यूएसए के संविधान से समान है? तो आंसर आपका यहाँ पे आ, क्या हो जाएगा, याद रखिएगा बी हो जाएगा, मौलिक अधिकार। देखिए आप थोड़ा सा इसके बारे में समझिएगा कि भारतीय संविधान के निर्माण में संयुक्त राज्य अमेरिका संविधान से निम्नांकित प्रावधान लिया गया है, जैसा कि आपका मौलिक अधिकार हो गया, न्यायिक पुनर्विलोकन, संविधान की सर्वोच्चता, उसके बाद न्यायपालिका की स्वतंत्रता भी लिया गया है, महाभियोग लिया गया है राष्ट्रपति का, उपराष्ट्रपति एवं उच्चतम न्यायालयों का न्यायाधीशों को हटाने का प्रावधान भी वहीं से लिया गया है। तो ज़्यादा से ज़्यादा देखा जाए तो अमेरिका से ही लिया गया है, मिलता जुलता देखने को मिलता है। कौन सी नदी दक्षिण भारत की गंगा कहलाती है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कावेरी। आप इसको नोट कर लीजिएगा। गोदावरी देखा जाए तो गोदावरी नदी को दक्षिण गंगा का, सॉरी दक्षिण गंगा या फिर वृद्ध गंगा भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत और बांग्लादेश की सीमा कुल लंबाई किलोमीटर में कितना है? तो कुल लंबाई याद रखिएगा चार हज़ार छियानवे किलोमीटर हो जाएगा, आंसर आपका डी हो जाएगा। बांग्लादेश भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा सबसे लंबी है। भारत एवं चीन की सीमा से सटे राज्य आप याद रखिएगा जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम एवं अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत में झूम कृषि जुड़ी हुई है किससे? तो ये जुड़ा हुआ है जनजातीय लोगों से, यानी आंसर आपका तीस का देखा जाए तो ए हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन कहता है कि मायोपिया का दूसरा नाम क्या है? मायोपिया का दूसरा नाम देखा जाए तो आ, समीप दृष्टि हो जाएगा, यानी आंसर आपका थर्टी वन का ए हो जाएगा। निकट दृष्टि दोष का कारण लेंस की गोलार्ध बढ़ जाती है, लेंस की फोकस दूरी घट जाती है, लेंस का क्षमता बढ़ जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं, सुदूर फोटो चित्रण में प्रकाश की कौन सी किरणें प्रयोग में आती हैं?
तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इंफ्रारेड किरणें हो जाएगा। देखिए अवरक्त किरणें की तरंगदैर्ध्य अधिक होती है। अवरक्त किरण का प्रयोग सिंगल यानी सिग्नल के लिए यातायात में प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि ता, यानी तांबे के तार को दोगुना बढ़ा दिया जाए, ठीक है, तो इसका प्रतिरोध पर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, चार गुना हो जाएगा, यानी ए उत्तर हो जाएगा। देखिए किसी चालक में विद्युत धारा के प्रभावित होने पर चालक के परमाणुओं तथा अन्य कारकों द्वारा उत्पन्न किए गए व्यवधान को ही हम चालक का प्रतिरोध कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब कोई दौड़ती हुई कार अचानक रुक जाती है तो यात्री आगे की ओर क्यों झुक जाते हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गति का जड़त्व। आप थोड़ा सा समझिएगा कि जड़त्व का गुण यानी जड़त्व का गुण है कि कोई बाहरी बल नहीं लगाया जाता है तो वह जिस अवस्था में है उसी अवस्था में बना रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पराध्वनिक विमान डैश नामक एक प्रघाती तरंग पैदा करते हैं, यानी कौन सा तरंग प्रघाती तरंग पैदा करते हैं? तो आंसर आपका देखा जाए तो ध्वनि बूम हो जाएगा, आंसर आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिन पदार्थों में अनंत विद्युत प्रतिरोध होता है उन्हें हम क्या कहते हैं? तो उन्हें देखा जाए तो विद्युत रोधी कहा जाता है, यानी 36 का आंसर देखा जाए तो सी उत्तर हो जाएगा। प्रकाश को अवरोध के किनारों पर थोड़ा मुड़कर उसकी छाया में प्रवेश करने की घटना को हम विवर्तन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दूरदर्शन चैनल का विशेषता क्या है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, प्रेषित संकेत की आवृत्ति, यानी आंसर आपका 37 का देखा जाए तो ए हो जाएगा। बीबीसी की स्थापना याद रखिएगा 1927 में किया गया था। दूरदर्शन को आकाशवाणी उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में नाम दिया गया था। अगला प्रश्न है कि भोपाल गैस त्रासदी निम्नलिखित में से किस गैस के रिसाव के कारण हुआ था? ये इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो मिथाइल आइसोसाइनेट हो जाएगा, आंसर आपका सी हो जाएगा। देखिए उन्नीस सौ चौरासी में 3 दिसंबर की रात्रि में भोपाल में यूनियन कार्बाइड कंपनी के प्रबंध में कमी के कारण यह त्रासदी हुआ था। ठीक है, भोपाल गैस त्रासदी जिस जिम्मेदार देखा जाए तो अमेरिकन कंपनी थी जो भोपाल गैस त्रासदी हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल है जो मूलतः कार्बनिक नहीं होता है? तो आंसर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा, सल्फ्यूरिक अम्ल। देखिए नाइट्रिक अम्ल का प्रयोग सोना एवं चांदी के शुद्धिकरण में किया जाता है। लोहा पर जस्ते की परत चढ़ाने के लिए प्रयोग में लोह, लोहा को साफ करने के लिए एच टू एस ओ फोर एवं एच एन ओ थ्री का प्रयोग किया जाता है। आगे देखते हैं अगला प्रश्न है कि शर्करा या फिर मंड के किण्वन से प्राप्त होता है क्या?
तो आंसर आपका यहाँ पे ए हो जाएगा, एथनॉल। आप सभी लोग याद रखिएगा कि जब द, जब दो द्रव्यों के क्वथनांकों में अंतर अधिक होता है तो उसके मिश्रण को हम क्या कहते हैं? तो आसवन विधि से प्रयुक्त करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आयोडीन और पोटेशियम क्लोराइड के मिश्रण से आयोडीन को अलग किया जा सकता है किसके द्वारा? तो ये अलग किया जा सकता है, देखा जाए तो ऊर्ध्वपातन के द्वारा। आंसर आपका सी हो जाएगा। कुछ ठोस पदार्थ गर्म करने पर द्रव्य में बदले बिना गैस अवस्था में परिवर्तित हो जाती हैं, जिसे हम क्या कहते हैं? तो ऊर्ध्वपातन कहते हैं। अगला प्रश्न, साबुनीकरण एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा, तो देखा जाए तो साबुन बनाया जाता है, ठीक है, आप सभी लोग इसको याद रखिएगा। साबुन जो उच्च वसीय अम्लों के सोडियम लवण होते हैं, कपड़े साबुन कहलाते हैं, यानी कड़े साबुन कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्सेनिक प्रदूषण से होता है, तो करेक्ट आंसर देखा जाए तो आपका ब्लैक फुट रोग हो जाएगा, आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है 44, कहता है निम्नलिखित में से कौन परजीवी नहीं है? यहाँ पर पूछा गया है कौन परजीवी नहीं है, तो देखा जाए तो आंसर आपका यहाँ पे ए हो जाएगा, जू। यहाँ पे 44 का तो जू तो परजीवी ही होता है ना मेरे हिसाब से। वह जीव या पौधे जो दूसरे जीव या पौधे पर आधारित होते हैं उसे हम आधारित होते हैं उसे हम क्या कहते हैं? परजीवी। सही यार, जू तो होना चाहिए, मक्खी नहीं यहाँ पे होना चाहिए। आगे देखते हैं, माइकोप्लाज्मा जिस रोग से संबंध है वह निम्नलिखित में से किन अवयवों को प्रभावित करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी श्वास संबंधी हो जाएगा, आंसर आपका ए हो जाएगा। देखिए एडीएच यानी इसके कारण छोटी-छोटी रक्त धमनियों का संकीर्णन होता है एवं रक्त दाब बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक चींटी जिसके अस्तित्व के कारण हर दिशा में वस्तुओं को देख सकती है, तो देखा जाए तो आंसर आपका डी हो जाएगा, संयुक्त आंखें, यानी डी राइट आंसर हो जाएगा। चींटी आर्थ्रोपोडा संघ के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीवमंडल सुरक्षित क्षेत्र का उद्देश्य क्या है? तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। देखिए वन्य उत्पादों में प्रयोग और विकास, कृषि उत्पादों पर प्रयोग और विकास, ठीक है, वन्य भूमि के वनस्पति जात और प्राणी जात का परीक्षण, आप सभी लोग याद रखिएगा। आहार में आयोडीन की कमी से क्या होता है? तो देखा जाए तो आंसर आपका 48 का डी हो जाएगा, घेंगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बर्ड फ्लू के वायरस के रूप में क्या जाना जाता है, कौन सा रूप में जाना जाता है? तो आप सभी लोग याद रखिएगा, आंसर आपका एच फाइव एन वन हो जाएगा, यानी ए उत्तर उनचास का हो जाएगा। बर्ड फ्लू मुर्गा से फैलने वाली बीमारी है, ठीक है, यानी मुर्गे मुर्गी जो खाते हैं लोग। प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में परिवर्तन निहित है, तो आंसर आपका सी हो जाएगा, सौर ऊर्जा और रासायनिक ऊर्जा में। देखिए सितार यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनिक ऊर्जा में बदलता है। बात करेंगे डायनेमो के बारे में, तो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने का काम कौन करता है? तो डायनेमो करता है। तो फ्रेंड्स आप सभी लोगों का यहाँ पे 50 क्वेश्चन समाप्त होता है। वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और शेयर भी जरूर कीजिएगा ताकि और भी लोग इस वीडियो के माध्यम से अपना सेट रिवीजन कर पाएँ। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में।